आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी एकदम शानदार तरीके से बनने वाली रेसिपी, यानी कि मैं आपके साथ शेयर करूँगी यखनी पनीर की रेसिपी। अगर आपने कभी इसे ट्राई नहीं किया हो तो एक बार आप ज़रूर से ट्राई करें, क्योंकि ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और होटल्स वगैरह में तो ये बहुत ही आसान तरीके से बनाई जाती है। तो मैं भी आपको आज उसी तरीके से इसे बनाना बताती हूँ। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले मैंने क्या किया ना कि एक लीटर फुल फैट क्रीम वाला दूध लिया है। तो मैं इसके लिए आज घर में ही पनीर बनाऊँगी। अगर आप पनीर बनाने के झंझट से बचना चाहते हैं तो आप मार्केट से रेडीमेड पनीर ला सकते हैं। लेकिन क्या होता है कि जो घर का पनीर होता है ना, ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बन करके तैयार होता है और यखनी पनीर जो बनता है उसके लिए एकदम सॉफ्ट पनीर होना चाहिए। तो चलिए, जब तक मेरा दूध गर्म होता है तो मैं इधर काजू गर्म पानी के अंदर मैंने हल्का सा गुनगुना पानी कर लिया और उसके अंदर करीबन मैंने एक मुट्ठी काजू भर करके डाले हैं। जब तक काजू हमारे भीगते हैं तो मैं एक मसाला तैयार करती हूँ। तो देखिए, फ्लेम के ऊपर मैंने तवा चढ़ा दिया है और इसमें मैंने एक चम्मच जीरा डाला है, एक चम्मच सौंफ डाली है, एक चम्मच ही साबुत धनिया डाला है, दो टुकड़े दालचीनी के डाले हैं, साथ में चार इलायची डाली है। और उसके बाद मैंने इसके अंदर क्या किया है, जो कश्मीरी वाली लाल मिर्च है, ये दो मिर्च लेकर के और मैंने इसी तरीके से काट करके इसे सेक लिया है। अगर आप लौंग खाते हैं तो आप लौंग भी ज़रूर से ऐड करें। तो देखिए, अब क्या करेंगे ना कि इन मसालों को अच्छे तरीके से रोस्ट करने के बाद मैं इसे निकाल करके और इसे ठंडा करने के लिए साइड में रखूँगी। तो चलते हैं इधर दूध की तरफ। तो दूध में अच्छी तरीके से उबाल आ चुका है और मैं आज क्या करूँगी कि इसे विनेगर के बजाय मैं जो दही होता है तो मैं खट्टे दही से आज दूध को फाड़ूँगी। तो हमारा दूध बहुत ही अच्छी तरीके से फट चुका है। तो आप जब भी पनीर बनाएं तो आप फुल फैट क्रीम वाला दूध ही इस्तेमाल करें। तो इससे क्या होता है ना कि जैसे एक लीटर अगर आप दूध निकालते हैं तो उसमें आराम से आपको करीबन डेढ़ सौ ग्राम पनीर आपको मिल जाता है। अब क्या करेंगे ना कि इसमें फिर ठंडा पानी डालेंगे और ठंडा पानी डालने के बाद इसे इस तरीके से एक भारी बर्तन से दबा करके और इसे साइड में रखेंगे कम से कम आधे घंटे के लिए। जब तक हमारा पनीर तैयार होता है तब तक देखिए ये जो हमने मसाला रोस्ट किया था ये अच्छी तरीके से ठंडा हो चुका है। अब इसे मिक्सर जार में डाल करके और इसे आपको पल्स मोड पर चलाना है। आपको इसे एकदम बिल्कुल बारीक पाउडर बिल्कुल भी नहीं बनाना है, आपको इसी तरीके से पल्स मोड पर चलाना है। अगर आप ज़्यादा बारीक कर देंगे तो क्या है ना कि जब हम इसे सब्जी के अंदर डालेंगे तो सब्जी का कलर चेंज हो जाएगा, तो आप इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें। अब इधर मैंने दो मीडियम साइज़ की शिमला मिर्च ले ली है, साथ में एक टमाटर लिया है मैंने। और शिमला मिर्च के अंदर से आपको बीजों को बिल्कुल निकाल देना है, इस तरीके से आपको खाली करना है और सिर्फ हमें ये ऊपर वाला जो हिस्सा होता है इसी का इस्तेमाल करना है। अभी क्या करेंगे ना कि इसको बीच में से इस तरीके से काट करके और इसके चौकोर चौकोर टुकड़े आपको मीडियम साइज़ के काट लेने हैं। और साथ ही में मैंने जो एक मीडियम साइज़ का प्याज मतलब टमाटर लिया है, सॉरी, उसे भी मैं चौकोर टुकड़ों में हमें काट लेना है, यानी कि मीडियम साइज़ में काट लेना है। और साथ ही मैंने दो हरी मिर्च ली है, इसे भी मैंने लंबा लंबा पतला पतला काट लिया है। और उसके बाद मैंने फ्रेश हरी पत्तीदार धनिया लिया है। तो आपको क्या करना है ना कि सारी चीज़ों की तैयारी पहले से कर लेनी है, क्योंकि जब हम सब्ज़ी बनाने लगते हैं तो बहुत ही आनन फानन हो जाता है, क्योंकि आपको शूट भी करना होता है और सब्जियाँ भी काटनी रहती है। तो जब तक हमारी उधर अच्छी तरीके से पनीर तैयार होता है तब तक आप ये छोटा मोटा काम तैयार करके रखें। अब हमारा पनीर को करीबन आधा घंटा हो गया है, यानी कि जो पनीर बनाया था तो देखिए कितना एकदम सॉफ्ट पनीर बन करके तैयार हुआ है। तो अब क्या करें ना कि इसे अच्छी तरीके से कट कर लेंगे। तो आप जिस भी शेप में इसे काटना चाहें आप उस शेप में इसे काट सकते हैं। तो मैं तो आज इसे क्या है ना थोड़ा सा लंबा लंबा काटूँगी, क्योंकि लंबा काटने से सब्जी के अंदर बहुत ही टेस्टी लगता है। और देखिए इस तरीके से मैंने इसे लंबा लंबा कट कर लिया है। अब इसे रखेंगे साइड में और क्या करेंगे, जार लेंगे और जो काजू हमने भीगने के लिए रखे थे गर्म पानी में इसे छान करके और मैंने अब इसे डाल दिया जार के अंदर। साथ में चार से पाँच टुकड़े मैंने इसके अंदर पनीर के डाले हैं। अब क्या करेंगे कि इसका एक बहुत ही फाइन सा पेस्ट बना करके तैयार करेंगे। तो देखिए इस तरीके से आपको पनीर डाल करके और फाइन सा पेस्ट बना लेना है। अब इसे मैं रखूँगी साइड में और मैंने फ्लेम के ऊपर चढ़ा दिया है पैन। और अब हम करेंगे सब्जी बनाने की तैयारी। तो देखिए पैन के अंदर मैंने क्या किया है कि दो चम्मच घी डाला है। घी के अंदर इस सब्जी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अगर आप घी नहीं खाना चाहते हैं तो आप इसे रिफाइंड तेल में भी बना सकते हैं, लेकिन आप एक बार ज़रूर से घी के अंदर बना करके देखें। और अब क्या करेंगे ना कि पैन में मैंने चारों तरफ से घी फैला लिया है और इसके अंदर अब हम क्या करेंगे कि जो पनीर हमने काट करके रखा था इसे थोड़ा सा आपको फ्राई कर लेना है। आपको ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। और अगर मार्केट वाला पनीर आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप ज़्यादा बिल्कुल भी ना सेकें, क्योंकि अगर ज़्यादा सेक देने से क्या होता है ना कि वो मार्केट वाला जो पनीर होता है वो थोड़ा हार्ड हो जाता है, यानी कि थोड़ा सा चुई हो जाता है खाने में। तो वो जब हम सब्जी खाते हैं तो उस समय उतना वो टेस्टी लगता नहीं है। तो देखिए इस तरीके से आपको बिल्कुल इसे हल्का सा गोल्डन ब्राउन कर लेना है, जो घर वाला पनीर हमने बना करके रखा है। अब इधर मैंने कढ़ाई चढ़ा ली है और इसके अंदर मैंने डाला है दो चम्मच भर करके देसी घी डाला है और साथ ही मैंने इसके अंदर एक तेज पत्ता डाला है। और उसके बाद मैंने क्या किया ना कि इसके अंदर अदरक और लहसुन का एक चम्मच पेस्ट डाला है और साथ ही में जो हमने हरी मिर्च काटी थी लंबी लंबी पतली पतली, इसे भी मैंने डाल दिया है इसके अंदर। अब क्या करेंगे कि इसे हमें चला लेना है, कम से कम एक मिनट तक हमें इसे कंटिन्यू चलाना है ताकि जो लहसुन और अदरक का पेस्ट डाला है ये अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन हो जाए। और देखिए अभी हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो गया तो इसके अंदर मैंने काजू वाला पेस्ट डाल दिया है। और काजू वाला पेस्ट डाल देने के बाद आपको इसे कंटिन्यू चलाना है, क्योंकि जैसे ही आप काजू का पेस्ट डालेंगे तो ये तली के अंदर चिपकने लग जाता है, यानी कि कढ़ाई की तली में चिपकने लग जाता है। तो आप इसी तरीके से इसे कंटिन्यू चलाएँ। और अगर आज जार में थोड़ा सा लगा हुआ रहेगा तो आप उसमें पानी डाल करके और उस पानी को भी आपको इसके अंदर ऐड कर देना है। अब इसके अंदर जो पनीर हमने फ्राई करके रखे थे इसे भी हमें इसके अंदर डाल देना है। और डाल देने के बाद आपको इसी तरीके से कंटिन्यू इसे चलाना है ताकि जो पनीर के ऊपर काजू की कोटिंग अच्छी तरीके से हो जाए। अब इसे एक से दो मिनट चला लेने के बाद अब हम इसके अंदर क्या करेंगे कि जो मसाला हमने कूट करके रखा था, यानी कि ग्राइंड करके रखा था, दरदरा सा, इसे भी हम इसके अंदर डाल देंगे। तो इसमें जो मेन रोल है वो इसी मसाले का है। तो आप इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखें कि आपको इस मसाले को बिल्कुल पाउडर नहीं बनाना है। आपको इस मसाले को मोटा मोटा मतलब इसी तरीके से पल्स मोड पर आपको इसे कूट लेना है। आप चाहें तो इस मसाले को माम दस्ते में भी कूट सकते हैं, अगर आपके पास मिक्सर ग्राइंडर ना हो तो। और देखिए अब क्या करेंगे ना कि एक दूसरे पैन में मैंने शिमला मिर्च और साथ ही में जो टमाटर काट के रखे थे, इसे भी हल्का सा घी डाल करके और इस तरीके से आपको फ्राई कर लेना है कम से कम दो से तीन मिनट तक, जब तक कि ये सॉफ्ट ना हो जाए। अब इधर हमारी जो पनीर वाला पेस्ट है, इसके अंदर मैंने डाल दिया है नमक और साथ ही मैंने इसके अंदर एक चम्मच चीनी डाली है ताकि इसका टेस्ट बैलेंस बना रहे। तो देखिए नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें इसके अंदर और अगर आप दही खाते हो तो आप इसके अंदर थोड़ा सा फ्रेश दही डाल सकते हैं, लेकिन दही डालने के बाद आप इसे कंटिन्यू चलाएँ। और मैं तो आज इसमें दही नहीं डालूँगी क्योंकि मुझे दही से थोड़ा सा कम टेस्टी लगता है ये। और देखिए इस तरीके से आपको इसे चलाना है। और अगर आप दही डालना चाहते हैं तो दही बिल्कुल भी खट्टा नहीं होना चाहिए, बिल्कुल फ्रेश दही होना चाहिए। अब इसे मैंने कवर कर दिया है और कवर करके हम इसे दो से तीन मिनट तक पका लेंगे। तो इसमें बहुत ही अच्छा सा उबाल आने लग गया है और देखिए हमारी सब्ज़ी बिल्कुल सॉफ्ट बन गई है, यानी कि बहुत ही लाजवाब बन गई है। तो इसी तरीके से आप इसे चलाते रहें। और उसके बाद मैंने इसके अंदर डाल दिया है दो चम्मच भर करके मैंने इसके अंदर दूध की मलाई ऐड करी है। अगर आपके पास फ्रेश क्रीम हो तो आप उसे भी डाल सकते हैं। क्रीम डालने से इसका टेस्ट और इसका टेक्सचर दोनों ही बहुत बदल जाता है। तो देखिए इस तरीके से ही हमारी सब्ज़ी बिल्कुल बन करके तैयार हो गई है और इसके ऊपर मैंने डाल दिया है फ्रेश पत्तीदार धनिया डाला है। तो अगर घर में कभी भी गेस्ट आए तो आप ज़रूर से बनाएँ और आप इसे रोटी, पराठे या कुलचे किसी भी चीज़ से खा सकते हैं। ये खाने में सुपर टेस्टी लगता है। तो इसी के साथ आज की रेसिपी कंप्लीट होती है। Bye bye.